नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग? Aspirations of Women के बारे में बात करेंगे Middle History चल रही हो और वो भी योरोप की Middle History योरोप की Middle History में Renessa के कुछ elements मैं आपको बता दिये हाला कि इस chapter के end तक आपको पता चलेगा आके कि बहुत सारे authors नहीं बोला कि जिसको हम Renessa समझ रहे थे वो actually में Renessa नहीं था बाराल उस thought process पे हम लोग थोड़ी देर में पहुँचेंगे सबसे पहले बात करते हैं aspirations of women के बारे में देखी जब individuality की बात आई, citizenship की बात आई, एक forward source की बात आई जो बड़ी-बड़ी aristocratic families थी, aristocratic मतलब जो nobility और जो नहीं, आपके noble type के लोग होते हैं, minister minister हो गए, राजा के अंदर काम करने वाले, तो इनकी जो families थी ये public life में बहुत आगे थी अब इनके यहाँ पे जो men थे, वो decision makers थे, ladies को ज़ादा यहाँ पे freedom दी नहीं जाती थी ये men अपने son को educate करते थे, ये son ही बाद में इनका family business take over करेंगे या public life में जो भी ये nobility कर रही है, aristocratic families कर रही है, वो करेंगे कभी-कभी son को church join करने के लिए भेज दिया जाएगा, और woman को यहाँ पे ज़्यादा importance नहीं दी जाएगी जब दो aristocratic family मालो A1 और A2 की बीच में शादी होगी, तो मालो A2 की जो daughter है वो A1 की बेटे से शादी कर रही है तो A2 की daughter A1 की family में आ रही है, तो A2 के साथ dowry आएगी, कुछ दहेज आएगा, जी हाँ दहेज उस समय पे भी चलता था, European society में चलता था, इंडिया को तो फालतु ही blame के जाता है कि हमाँ दहेज चलता है In fact, जब Portuguese princess का रिष्टा हुआ था, Britain के राजा के साथ, उस समय पे Bombay नाम का जो island था, वो दैएज में दे दिया गया था, थोड़ी high level की dowry चल रही थी, यूरोपेंस में तो क्या होता था कि जब भी दो aristocratic families के बीच में शादी वगरा होती थी, तो जो dowry आती थी लेडी के साथ, उस diary को family business में इंवेस्ट कर दिया जाता था, चर्च वगरा को दे दिया जाता था overall in aristocratic families में business कैसे चलेगा, या पूरी तरीके husbands, male members decide करें कि women को कोई भी बोलने की अनुमती नहीं है, चाहे वो कितनी भी talented women, उससे फर्क नहीं पड़ता, सारी के सारी privilege यहाँ पे men के पास थी, husbands के पास थी अगर proper तरीके से डाउरी नहीं आ पाई, किसी घर के अंदर कोई aristocratic family, nobility, किसी वज़े से डाउरी नहीं खटा कर पाया, तो उसकी जो daughter रोगी उसको उठा के convent भेज दिया जागा ताकि वो none की life जीए और none की life की उपर उस समय पर काफी restrictions थे, आज की rate में अगर कोई none बनता है, तो अपनी मर्जी से बनता है, कि ठीक है भाई, उसने सारे pleasures छोड़ दिये हैं, भगवान के अपनी जिंदिगी दान कर दिये, तो वो none बन के convent पे रह र जो public role था, women का वो बिलकुल भी अच्छा नहीं था, household के keepers की तरह देखा जाता था, बच्चे पालो, घर में खाना वगरा बनाओ, इस प्रकार के काम में women's को लगा के रखा गया, तो मतलब women's की हालत उससे में पे भी खराबती, middle Europe की हम बात करें, जिसको आज की date में इतना मिल जाती है, if possible for you friends, click the join button, आपको join button नमाने से खासा मतलब मिलती है, तो click the join button if you can, जाता से जाते लोगं साथ लेक्चर को share करना, subscribe करना, comment करना, इस से वीडियो का engagement बढ़ता है, YouTube वीडियो को और लोगं को recommend करता है, that's why I remind you to share and subscribe in each and every video, चलिए वापस आजाते हैं, तो हमने women की क्या हालत थी, aristocratic families में, nobility में ये हमने देख लिया, लेकिन ये हालत थोड़ी सी बहतर हो जाएगी, जब हम पहुचेंगे एक merchant की घर में, आप एक merchant की घर में भी ठीक ठाक पैसा है, वैसे तो हर merchant पैसे वाला नहीं था, एक shopkeeper छोटी परचूनी दुकान वाला भी merchant है, एक बड़ा wealthy trader है, तो merchant की category बहुत बड़ी होती है, लेकिन इन merchant की family में जो woman की position थी, थोड़ी बहतर थी, क्यों? चुकि जो shopkeepers थे जब घर में काम करते थे, तो अक्सर कर इन shopkeepers को काम करने में इनकी wife मदद करती थी, shop को run करने में इनकी wife मदद करती थी, merchants और bankers के case में, उस समय पर online digital transactions connectivity बहुत अच्छी थी नी, तो इन merchants और business को कई बार बाहर जाना पड़ता था, bankers को कई बार अपने शहर से बाहर जाना पड़ता था, किसी business dealing के लिए, तो उनके absence में business के daily चीजों को देखना, daily के business पर administration को run करना, उसमें कभी-कभी wives बहुत important role play करती थी, अगर मान लो, merchant की early death हो जाएगी, तो उसकी जो widow होगी, वो बहुत हद तक, उसके business को perform करेगी, अगर वो एक काबल रहत है, जो कि उसका एक छोटा बेटा होगा merchant का, और बेटे के बेहाफ पे, वहाँ पे wife overall business को manage कर रही होगी, और women यहाँ पे बहुत अच्छी managers भी निकल के आई हैं, तो आप कह सकते हो कि merchant की family में एक woman की आउकाद, aristocratic family की woman से better थी, जिस तरीकी से middle इंडिया में भी था न, कि अमीर अगर कोई brahman है, तो उसके घर की उरत को बहुत बहार नहीं निकलने देंगे, लेकिन गाउं में कोई harboo किसान है, तो उसके घर की उर नौकरी कर नहीं, जो कि घर को support कर नहीं, जहां पर पैसा आगया, वहां की woman को बाहर नहीं निकलने दिया, यहां यह इंडिया में भी हुआ है, यह यह यूरप में भी हुआ है, लेकिन इन सब चीजों के बीच में भी कुछ talented woman तो उभर के देखो सामने आएंगी, जो intellectually पढ़ना शुरू किया, जो कुछ भी printed किताब थी, उनको पढ़ा, जो काम की चीज़ें थी, business perspective से उनको पढ़ी, और यह सब इसलिए नहीं पढ़ रहे थी, क्योंकि woman को यहां पर कुछ recognition मिलने वाला था, वोमेन को formally कोई recognition यहां नहीं मिलने वाला था, लेकिन फिर भी out of curiosity, बहुत सी women's यहां पर पढ़ रही थी, यह किस ने लिखा, यह Venetian Cassandra Federnal लिखा है, जो कि 1465 से 1558 के time period में active थी, बहुत सारी women ने इन studies को embrace करने कोशिश की, चुकि आप समझो, यह women अपने husbands को, अपने घर में, अपने भाईयों को, अपने पिता जी को देख नहीं है, पढ़ आज की date में जिसके पास knowledge है, वो भी ताकतवर है, उस समय पे जिसके पास knowledge थी, वो भी ताकतवर था, ठीक है, पिर आप देखोगे, कि Venetian Cassandra Federnal, यह one of those handful of women है, जिन्होंने इस idea को question किया, इस idea की ओपर सवाल उठाया, कि that women were incapable of achieving the qualities of a humanist scholar, उस समय के जो humanist scholar थे, जो की अपन समय से आगे बढ़ की चीज़ें बता रहे थे, जैसे इटली में humanist scholar क्या बता रहे थे, मैंने आपको बता रहे थे, चर्च की idea से question कर रहे थे, अभी north euro में humanist scholar क्या बोलेंगे, वो भी मैं आपको थुड़ी दिरे में बता हूँगा, तो एक humanist scholar को बड़े पढ़े लिखे इंसान की तरह देखा जाता था, कहीं न कोई societies को follow कर रही थी, और कुछ-कुछ वैसा ही बनने के काबिल नहीं है woman, इस प्रकार के thought process के openly against बोलती थी, Venetian Cassandra Fedele, ठीक है, Fedele, Greek में, Latin में इनके अच्छी proficiency थी, और ये इतनी पढ़ी लिखी थी, कि University of Padua में इनको lectures देने के लिए बोलाया भी जाता था, फिर आगे क्या बताया, कि भई, education की general regard के बारे में लोगों को aware करवाना, basic education की कितनी जरुवत है men, women, दोनों को, इसके बारे में society को aware कराने की कोशिश की फैड़े लिने, okay, फिर आगे क्या लिखाया, she was one of the many Venetian women writers who criticized the republic for creating a highly limited definition of freedom that favors the desire of men over those of women, उस समय पे जैसा कि हमने देखा कि society में जदातर men की ही चलती थी, women की जदातर चलती नहीं थी, तो यहाँ पे फैड़े ने question किया, कि भाई, यह कौन सा आपका republic है जहाँ पे women को rights ही नहीं दिये जा रहे हैं, जहाँ जो freedom है वो men को है, और men ही decide करेगा कि उसकी घर की women करेगी तो क्या करेगी, women को यहाँ पे आप कोई choice ही नहीं दे रहे हो, तो इस प्रकार की बातें यहाँ पे फैड़े कर रही थी, उसके साथ साथ एक और remarkable woman थी, वो थी Marchessa of Mantua, जिनका नाम था Isabella D.E. She was the Marchessa of Mantua, 1474 से 1539 की time period में active थी, तो यह state को rule कर रही थी जब इनके husband नहीं थे, Mantua की Marchessa थी, head queen समझ लीजे इनको, तो overall जब इनके husband वहाँ पे थे नहीं तो Mantua नाम के small state के court में यह rule कर रही थी, overall अपने intellectual brilliance के लिए मानी जाती थी, अपनी administrative abilities के लिए मानी जाती थी, तो यह कुछ नाम है, यह एक नाम तो हमने कौन सा देखा, तो हमने Fedele का एक नाम Cassandra, Fedele, दूसरा हमने यहाँ पे नाम देखा, Isabella D. Estee का, यह दो तीन women उस समय पे काफी famous हुई, जिन्हों ना अपनी काबलियत के basis पे अपनी importance को दिखाया, okay, उस समय पे और भी बहुत सी ऐसी women writers थी, जो कि अपनी writings के थूँ यह दिखा रही थी, कि भाई, यह जो word है, जो भी अपना हग मिलना चाहिए, उनको भी अपनी identity मिलनी चाहिए, तो अब बेसी बात है, women अपने rights मांगेगी, बिल्कुल सही सही rights मांगना, हाला कि इनके rights मांगने का जो काम है, लंबे समय तक चलेगा और जल्दी इनको rights मिलेंगे नहीं, यह unfortunate रहा है, women empowerment से related जो भी आपके movements वगरा चलेए, आगे बात करते हैं, बलत हसार कस्तिली गें, यह एक ऑथर है, एक diplomat है, इन्होंने अपनी किताब The Quartier में देखी क्या लिखा है 1528 में, इस किताब में जो कुछ लिखा हुआ है, इससे एक आजमी का mindset पता चलेगा आपको उस समय के आजमी का, आज के आजम में जो डिस्पले सटें रोबूस अच्टरी मैंलिनेस, जो इस वेल फॉर वोमन तो रहा रहा है जैसे आज की टेट में, एक मैं को क्या मर्द है, तो भाई, मर्द को दर्द नहीं होता है, इक चोड़ा सीना कर के चल रह है, और बिलकुल बातचीत में बातचीत में लग रह रहे हैं, रोबूस्ट मैंलिनेस वाला स्टेंड है, वहीं पर वोमन से एक एक्सपेट किया जाता है, थोड़ा मुस्करा रही है, और मतलब फेमिनिजम वाली स्वीटनेस है, उनके अंदर और बाल लहराते वे जा रही है, तो मतलब ओवर आल, यहां पर वेन को और वोमन को एक अलग आप कहलो image में, एक अलग उनका आप कह सकते हो outer, you know, appearance दिखाने की कोशिश कर रहा है, जो कि यहां पर बिल्कुल गलत था, चो कि यह इस प्रकार का appearance क्या करता है, कि men के वोमन के बीच में distinction पैदा करता है, और फिर यह चीज से एक और चीज निकलती कि men जो काम कर हैं, वो मुमन नहीं कर सकती, और फिर देखिए क्या बोल रहा है, if this precip to be added to the rules that these gentlemen have taught the courtier, then I think that she ought to be able to make use of many of them and add on herself with the finest accomplishment, मतलब जो कुछ भी यहां पे बलत हसार कास्टली गेन ने वोमन के बारे में बताया है, कि एक वोमन के अंदर sweetness होनी चाहिए, feminism, delicate tenderness होनी चाहिए, इसके साथ साथ, जो भी नियम कानून यहां पे वोमन के लिए बताएंगे हैं, अगर यह सब वोमन अपने आप में ले ले, तो अपने आप में जो वोमन हमारे सामने निकल के आएगी, she would be very efficient, हाला कि यहां पे कैस्टली गेन यह भी बोल रहा है कि बहुत सारा ऐसे virtues होते हैं, जो वेन और वोमन दोनों में ज़रूरी होते हैं, जैसे कि नैचुरली गेसफुर होना, क्लेवर होना, प्रूडेंट होना, प्राउड नहीं होना, इविल टेंग नहीं होना, वेल मैनर्ड होना, तो थोड़ी बहुत तो एक्स्पेक्ट किया जाता है, एक में को अपने आपको स सुसाइटी में दिखाना, और एक वोमन से अपने आपको सुसाइटी में दिखाने, उसमें कहीं न कहीं, ये ओवरल आप कह सकते हो की डिस्क्रिमिनेशन दिखा रहे हैं, और इसलिए आप देखो, कि फैडल ने यहाँ पर क्या एक्सप्रेस किया, और कैशली गेन ने जबरदस्ती दिखाने की कोशेश ना करें, तो अब विसी बात, एक में की राइटिंग में, वोमन की प्रती डिस्क्रिमिनेशन नजर आ रहा है, और एक में की राइटिंग में, प्रोग्रसिव वोमन की राइटिंग में, में के बराबर सोशल स्टैनिंग पाने की एक जहा तो यहाँ पर इस lecture खतम करते हैं debates within Christianity को आगे चलू करेंगे women's related, women's inspiration से related एक वीडियो थी तो यहाँ पर खतम करते हैं thank you for watching friends, ज़्यादा से ज़्यादा लोग से lecture को शेयर करना instagram पर follow कर लिए, telegram group जोईन कर लिए have a great day friends, good bye